हेलो एवरीवन, कैसे चल रही है आप सबकी रक्षाबंधन की तैयारी? त्योहारों का सीज़न शुरू हो चुका है, बड़ी कंफ्यूज्ड हूँ क्या क्या बनाऊँ क्या क्या बनाऊँ रक्षाबंधन पर। रसमलाई मैं अपने भाई के लिए बना चुकी हूँ, उसको पसंद है। उसके अलावा उसको पसंद है aatekeladdu, जिसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, और उसके अलावा उसको नारियल के लड्डू पसंद है जो कि मैं बना चुकी हूँ। प्लीज़ कमेंट में बताइएगा आपके भाई को क्या क्या पसंद है और इस रक्षाबंधन पर आपने क्या क्या बनाया। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं, टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करेंगे। चैनल में ये वीडियो पसंद आए तो please like share subscribe and comment ज़रूर कीजिएगा। ये 150 फिफ्टी एम एल का कप है जिसके नाप से मैं सारा सामान ले रही हूँ। टू थ्री हंड्रेड एम एल दो बार मैंने इस कप से देसी घी लिया है। मैं मदर डेयरी का देसी घी यूज़ कर रही हूँ, बहुत ही अच्छा, बहुत बढ़िया है, खुशबू भी बहुत अच्छी है। और ये कोई प्रमोशन नहीं है, बस मैं यूज़ किया है इसलिए आपको बता रही हूँ। घी के गर्म होने पर मैंने इसमें तीन, इसी नाप से वन फिफ्टी एम एल के कप के नाप से तीन कप आटा लिया है। सौ ग्राम मैं लूँगी आलमंड्स और थोड़ा सा लिया है मैंने कोकोनट। कोकोनट डेजिग्नेटेड कोकोनट नहीं है ये, वैसे ही वाला है, नारी गोला जिसे बोलते हैं। बस उन दोनों को मैंने रोस्ट करके पहले ही रख लिया था, तो उन दोनों को मिक्सी में हम दरदरा सा पीस लेंगे। ये मैं हैवी बॉटम की कढ़ाई लीजिएगा आप आटे को भूनने के लिए, क्योंकि आटा बहुत जल्दी जलता है। घी की इसमें थोड़ी सी रिक्वायरमेंट और रहेगी, लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि इसमें कम से कम थ्री फिफ्टी एम एल के थ्री फिफ्टी एम एल के आसपास मैं डालूँगी देसी खांड, या बूरा डालिए, देसी खांड डालिए मैंने। आप चाहे तो चीनी का पाउडर डाल सकते हैं, बट हम लोग नहीं यूज़ करते चीनी को, इसलिए हम लोग मैं देसी खांड का ही यूज़ करूँगी। आटे को हमने बहुत अच्छे से भूनना है। जब आपको लगे उसका कलर चेंज हो गया, कच्चापन निकल गया है, तो उसमें आप देसी खांड, बूरा जो भी मिलाना चाहते हैं वो मिलाएं। और ये जो का बादाम थे और जो गोला था उसको दरदरा पीस लीजिएगा। कोर्सली ग्राइंड करने के बाद इन सब चीज़ों को हम बहुत अच्छे से मिक्सिंग करेंगे। इतनी अच्छे से मिक्सिंग करनी है कि कहीं पर भी वो जो मैंने खांड डाली है या आप चीनी डाल रहे हैं, कहीं कहीं पर इवनली मतलब मिक्स होनी चाहिए वो। और क्योंकि हमें घी की और रिक्वायरमेंट है, हम इसके लड्डू बनाएंगे, उसके लड्डू बन नहीं पाएंगे, तो एक ही बार में भूनने के टाइम पे ज़्यादा घी डालने के बजाय मैं थोड़ा सा घी अलग से ऐड कर रही हूँ, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा घी वाले नहीं बनाने थे, एकदम परफेक्ट लड्डू बनाना था। तो मैंने इसमें कम से कम चार टेबल स्पून घी को कच्चा नहीं डालिए, कच्चे घी की महक आती है, कढ़ाई में गर्म करके उसको मैंने और ऐड कर लिया। अब ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी हो चुकी है इसकी, इस मसाले की जो है ये लड्डू के लिए। अब हम इसकी बाइंडिंग करके देखते हैं। अब देखिए इसकी बाइंडिंग करने में कितने बढ़िया आराम से लड्डू इसके बन रहे हैं और एकदम परफेक्ट मेजरमेंट है। तीन कप फोर फिफ्टी एम एल के कप के हिसाब से मैंने लिया आटा और थ्री फिफ्टी एम एल के आसपास लिया है मैंने देसी खांड और three hundred M L plus fifty M L, three fifty M L लिया है मैंने देसी घी और थोड़ा हंड्रेड और सौ ग्राम लिया है मैंने बादाम और थोड़ा सा लिया है मैंने गोला। बस इतना ही कुछ लगा है इसमें। घी आप पहले कम डालिए, फिर आपको रिक्वायरमेंट हो गर्म करके आप डाल सकते हैं। अच्छी सी बाइंडिंग वाले इतने बढ़िया से लड्डू बनाइए, इंजॉय कीजिए। लॉन्ग लास्टिंग है, कोई चाशनी नहीं है, कोई पानी नहीं है। और देखिए मैंने तो अपने भाई के लिए इसे इस तरह के कंटेनर में पैक करके रख दिया है। बिस्किट्स हम लाते हैं बेकरी से तो इस तरह के डिब्बे में आते हैं। ये डिब्बे बहुत यूज़फुल होते हैं, बचा के रखिएगा। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को like share subscribe and comment.